टमाटर हमारी स्किन को अपने ही जैसा खूबसूरत बना देता है, चमकदार बना देता है। हल्दी हमारी स्किन के ऊपर निखार लेकर आती है, ग्लो लेकर आती है, हमारे चेहरे के दाग धब्बों को लाइट करती है। हफ्ते में सिर्फ एक बार टमाटर में इन चीज़ों को मिक्स करके अपने चेहरे के ऊपर लगा कर देखिए, आप महंगे से महंगे फेशियल को भूल जाओगे। इसके इतने ज़बरदस्त रिज़ल्ट हैं। इसको करने से पहले आप अपने फेस के ऊपर हाथ लगा कर देख लेना कि आपको आपकी स्किन कैसी महसूस हो रही है, और इसको करने के बाद आप अपनी स्किन को हाथ लगाना, आपको तुरंत ही इमीडिएटली अपनी स्किन के अंदर विजुअल चेंज दिखाई देगा। आपकी स्किन आपको सुपर सॉफ्ट महसूस होगी, मक्खन जैसी हो जाएगी आपकी स्किन। ये आपकी स्किन की ड्राइनेस को दूर करेगा, आपके चेहरे के ऊपर एक प्यारा सा ग्लो लेकर आएगा, एक चमक लेकर आएगा। ये आपके चेहरे के ऊपर ट्वेंटी वाला चार्म लेके आएगा जिसकी आप सब कल्पना करते हो, तमन्ना करते हो। तो देरी के बिना चलते हैं अपनी रेमेडी की तरफ। नमस्ते जी, आप सभी का आपके अपने channel beauty with nature by Sunita Saini में बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हो आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खुश होंगे। तो देरी के बिना चलते हैं अपनी रेमेडी की तरफ। कोई भी हम रेमेडी यूज़ करते हैं, सबसे पहले हमें अपने फेस को साफ़ करना होता है। मैं अपने फेस को साफ़ करने के लिए गुलाब जल ले रही हूँ। आप भी पहले अपने फेस को वॉश ज़रूर कर लीजिए, उसके बाद ही इस रेमेडी का इस्तेमाल करें ताकि आपको इसके अच्छे रिज़ल्ट मिले। आप अपने फेस पे कोई क्रीम लगाते हो या कोई face pack लगाते हो, उससे पहले अपने फेस को साफ़ ज़रूर किया कीजिए। फ्रेंड्स, मैं आपको अपनी हर वीडियो में बोलती हूँ, क्योंकि धूल मिट्टी की वजह से हमारी स्किन के पोर्स बंद हो सकते हैं, और अगर हम बंद पोर्स के ऊपर अपनी क्रीम लगाएंगे या अपनी रेमेडी लगाएंगे तो हमारी स्किन को नुकसान हो सकता है। ठीक है जी, देखिए फेस साफ़ हो चुका है। अब हम बना लेते हैं अपनी रेमेडी। इसके लिए हमें चाहिए एक पका हुआ टमाटर। इसमें से जो हमने जो सेंटर का पार्ट है, यानी कि बीज हैं, इनको अलग कर लेना है। अब हमने इसको एक फोक की हेल्प से अच्छे तरीके से गोद लेना है ताकि इसका जूस बाहर आ जाए। ठीक है फ्रेंड्स, अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच चावल का आटा। चावल का आटा स्किन टाइटनिंग के लिए, skin whitening के लिए बहुत अच्छा होता है। ये हमारी स्किन को एक्सफोलिएट करेगा, यानी कि हमारे चेहरे के ऊपर जो डेड स्किन है उसको निकाल देगा। जब वो डेड स्किन निकल जाएगी तो हमारी स्किन ग्लो करने लग जाएगी। ठीक है जी, अब हम इसमें ऐड करेंगे चुटकी भर हल्दी। ये कस्तूरी हल्दी है। अगर आपके पास कस्तूरी हल्दी नहीं है तो कोई बात नहीं, आप किचन में जिससे खाना बनाते हो वो वाली हल्दी का भी इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन आपने वो भी चुटकी भर करनी है। अगर आपने ज़्यादा हल्दी ले ली तो आप जब इस रेमेडी को यूज़ करोगे उसके बाद अपने फेस को वॉश करोगे तो आपका फेस येलो कलर में आ जाएगा, जो देखने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। आप इस रेमेडी का इस्तेमाल कर रहे हो अपनी स्किन को फ्लॉलेस बनाने के लिए, खूबसूरत बनाने के लिए। अगर आपका फेस येलो हो जाएगा तो वो और भी ज़्यादा डल और मुरझाया हुआ सा दिखाई देगा। ठीक है जी, अब हम इसमें ऐड करेंगे विटामिन ई का एक कैप्सूल। फ्रेंड्स, आपने इसमें एक ऑयल ऐड करना है। अगर आप विटामिन ई ऐड नहीं करना चाहते तो कोई बात नहीं, आप यहाँ नारियल का तेल ले लीजिए, बादाम का तेल ले लीजिए या जैतून का तेल। आधा चम्मच के करीब आप वो भी ज़रूर यूज़ कीजिए। ये ऑयल आपकी स्किन को ड्राई होने से बचाएंगे, आपकी स्किन आपको बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और मुलायम फील होगी। अब मैं इसमें ऐड करूँगी चौथाई चम्मच के करीब नींबू का रस। देखिए फ्रेंड, ये ऑप्शनल है, अगर आपको सूट करता है नींबू का रस तभी आप इसमें ऐड कीजिए, वरना आप इसको स्किप कर दीजिए। ठीक है जी, अब हमने इसको फिर गोदना है। देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको अच्छे तरीके से गोद लिया है। अब हम इससे अपने फेस के ऊपर मसाज करेंगे बहुत ही लाइट हैंड से, और दो मिनट से ज़्यादा आपने मसाज नहीं करनी। और आपने इस रेमेडी का इस्तेमाल हफ्ते में सिर्फ एक ही बार करना है, डेली नहीं करना। इस बात का भी आपने पूरा ध्यान रखना है। फ्रेंड्स, जहाँ पे आपको आपकी स्किन ज़्यादा खुरदरी फील होगी, आपने वहाँ पर इसको थोड़ा ज़्यादा रब करना है। जहाँ पे आपके ब्लैक हेड्स हैं, वाइट हेड्स हैं, आपने इसको वहाँ पर भी ज़्यादा रब करना है, लेकिन प्रेशर से नहीं करना, बहुत लाइट हैंड से करना है ताकि आपकी स्किन के ऊपर जो डेड स्किन है वो निकले, आपकी स्किन छिले ना, आपकी स्किन को कोई नुकसान ना हो। आपने इस तरीके से अपने फेस के ऊपर इसको रब करना है। फ्रेंड, ज़्यादातर हमारी स्किन खुदरी यहाँ पर होती है या नोज़ के आसपास होती है, फोरहेड के ऊपर होती है, आप वहाँ पर इसको थोड़ी ज़्यादा रब करिए। फ्रेंड्स, ये एक तरह का स्क्रब हो रहा है। स्क्रब करने मात्र से ही आपको अपनी स्किन के अंदर ऐसा ग्लो दिखाई देगा, आपको ऐसा फील होगा कि जैसे आपने कोई महंगे वाला फेशियल कराया है। आप यूज़ ज़रूर करके देखिए। टमाटर हमारी स्किन को अपने ही जैसा खूबसूरत बना देता है, चमकदार बना देता है। हल्दी हमारी स्किन के ऊपर निखार लेकर आती है, ग्लो लेकर आती है, हमारे चेहरे के दाग धब्बों को लाइट करती है। और जो हमने इसमें विटामिन ई का इस्तेमाल किया है, विटामिन ई हमारी स्किन को मॉइस्चराइज़ करेगा, हमारी स्किन के दाग धब्बों को लाइट करने में हेल्प करेगा। अगर चेहरे के ऊपर pigmentation है तो उसको भी लाइट करने के लिए ये काफ़ी अच्छा होता है। और चावल का आटा skin whitening के लिए बहुत ही अच्छा होता है। इसके इस्तेमाल से हमारी स्किन चमकने लगती है, हमारे ओपन पोर्स मिनिमाइज़ होते हैं, हमारी स्किन बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत हो जाती है। कोरियन लोग तो अपने ज़्यादातर ब्यूटी प्रोडक्ट्स में चावल के आटे का इस्तेमाल करते हैं, चावल का इस्तेमाल करते हैं। आपने उनकी स्किन देखी है कितनी खूबसूरत होती है, क्योंकि उनके चेहरे के ऊपर ओपन पोर्स बिल्कुल नहीं होते। फ्रेंड्स, इसका इस्तेमाल सभी कर सकते हैं, सिर्फ वो लोग ही इसका इस्तेमाल ना करें जिनको इसमें डाले गए किसी भी इंग्रेडिएंट से एलर्जी है, उनकी स्किन को नुकसान हो सकता है। ठीक है जी, देखिए मसाज करते हुए दो मिनट हो गए हैं। अब मैं अपने फेस को साफ़ करके दिखाऊंगी आपको।
इसके सामने महंगे से महंगा फेशियल फेल है। अब मैं अपने फेस को वॉश करके आती हूँ और आपको दिखाती हूँ इसका फाइनल रिज़ल्ट। फ्रेंड्स, स्किन का खुदरापन तो एक ही बारी के इस्तेमाल से चला जाएगा। स्किन इतनी ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगी, इतनी ज़्यादा मुलायम हो जाएगी कि आप अपनी स्किन को बार बार छुओगे, लेकिन आपने अपनी स्किन को बार बार नहीं छूना, क्योंकि स्किन को बार बार छूने से हमारे हाथों के जो जम्स हैं वो बार बार फेस के ऊपर आते हैं, जिससे हमारे चेहरे के ऊपर एक्ने मुहासे हो सकते हैं। इसीलिए आपका चाहे जितना मर्जी मन करे अपनी स्किन को छूने का, लेकिन आपने अपनी स्किन को बार बार नहीं छूना। अब टाइम अपनी स्किन को मॉइस्चराइज़ करने का। मैं अपनी स्किन को मॉइस्चराइज़ करने के लिए अपनी बनाई क्रीम का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप भी फेस वॉश के बाद अपनी स्किन को मॉइस्चराइज ज़रूर कीजिए। फ्रेंड्स, स्क्रब करने के बाद आप अपने फेस के ऊपर कोई ना कोई face pack ज़रूर लगाएं। चाहे आप बेसन और हल्दी को मिक्स करके अपने चेहरे के ऊपर लगा लीजिए, चाहे आप चावल के आटे में दूध मिक्स करके अपने चेहरे के ऊपर लगा लीजिए, कोई भी एक face pack कोई भी लगा लीजिए। आप ये दोनों face pack नहीं लगाना चाहते, आपका जो भी फेवरेट face pack है आप उसको लगाइए, ताकि ये जो स्क्रब करने के कारण हमारी स्किन के पोर्स ओपन हो गए हैं वो दोबारा क्लोज हो जाएं और हमारी स्किन चिकनी बनी रहे। ठीक है जी, तो आप भी इस प्यारे से अमेजिंग से स्क्रब को करें, अपनी स्किन को फ्लॉलेस बनाएं। तो फिर मिलेंगे हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।